जैपुर के कुछ हिस्सों में कई घंटों तक हुई मुस्तलाधार बारिश की वज़े से सडकों की क्या हालत हो गई यह आप देख सकते हैं कई जगह तो यह समझ नहीं आ रहा कि गड़ों में सडके हैं या सडकों पे गड़े हैं लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पढ़ रहा था खास तौर पर दूपईया वाहन चालकों को बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही थी जगह जगह सडकों पर पानी जो है वो भर में मौसम विभाग के मुताबिक पूर्वी राजस्थान के कई हिस्से जिसमें दोसा जिला आता है कई कहीं अती भारी वर्षा हुई है जबकि जैपुर, टॉंक, नागोर समेत कई जगाओं पर भारी वर्षा हुई है पिछले 24 गंटों में आप देख सकते हैं किस तरह से कैमरा परसन एक बर पैन करके दिखाएं किस तरह से जो दूपहिया वाहन है वो खासी दिक्कतों का सामना कर रहे थे कुछ लोग यहाँ पर आप देख सकते हैं सर ये बताएं भारी बारिश की वज़े से क्या क्या दिक्कत जाना की सर एज़ा वर्किंग प्रोफेशन के साब से मैं अगर आपको बताऊं तो हमारी टाइमिंग 9.30 की ओफिस पहुचने की इस रोड से जाने के लिए हमें एक से डेड़ गंटा पहले से निकाल के जाना पड़ता है उसके बावजूद भी अगर इस पर ट्रैफिक जैम जो भरा हुआ है उसकी वज़े से दिक्कत प्याद्ट यह आपके सामने यह सर पानी भड़ने की वज़े से सबसे बड़ी प्रॉब्लम है यह टू लेंड है जिसको अभी सिंगल लेंड किया हुआ है गांधी पड़ पर बारिश की वज़े से दिक्कत है यह टू लोगों को दिक्कत आ रही थी दूसरा जो गड़े सडकों पर हैं उसकी वज़े से वो दिक्कते कई गुना जो हैं वो बढ़ गई हैं लोगों की यह लोगों जिस मीडिया पर अपलोड कर देशा था हूं सुबहा गुटने से उपर पानी है यह पर और खड़े यह देख रहे हैं रोड ती टूट चूट चुकी है ना तो सांसत मौदे सुनते हैं ना एमेले मौदे सुनते हैं क्या दिक्त चाहरी थी बारिश की वज़े से आए दिन लोगों की गाड़िया खराब हो रही हैं और गाड़ी से क्या आप तो ना होगी जरुत पढ़ने वाले एक उस दिनों में आपने सुना ये जो तमाम लोग हैं इनका कहना था कि गड़े जो हैं वो खासा दिकतों का सबक बना हुआ था क्योंकि जो पानी बारिश की वज़े से कट्था होता है उटके निंके जो गड़े होते हैं कई बार लोगों को पता भी नहीं होता कि सड़क पर गड़े कहां पर हैं क्योंकि बारिश का पानी भरा होता है जिसकी वज़े से आए दिन इस सड़क पर आसपास के अलाकों में जैपूर के कई जगाओं पर एक्सिरेंट होने का खत्रा जो है वो बना हुआ है और बारिश की वज़े से वो खत्रा जो है वो बढ़ जाता है कैमरा परसन मनीश के साथ मैं देवंकुर वधावन हुआ है